हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप सब लोग अच्छे होंगे। दोस्तों एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है perfect institute for civil engineers की Advance Concrete Technology की क्लास के अंदर, जहां पर कि हम अपने डिप्लोमा B-Tech Civil Engineers का जो हमारा Advance Concrete Technology का जो सब्जेक्ट है उसकी क्लासेस कंडक्ट कर रहे हैं, ताकि आप अपने आने वाले एग्जाम्स के अंदर अच्छा परफॉर्म कर पाएँ। साथ में दोस्तों हम लोग कंक्रीट टेक्नोलॉजी, आपका survey and estimation and costing की जो है हमारा रेगुलर सब्जेक्ट जो है उसकी क्लासेस भी हमने अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर डाल रखी हैं। अगर आप चाहें तो वहां से इन वीडियोस को भी जाके देख सकते हैं और अपने जो है एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। तो दोस्तों आज बिना किसी देर के चलते हैं अपने क्लास के अंदर और क्या हम लोग डिस्कस करने वाले हैं High Rise construction. उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट, अगर ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो दोस्तों चलते हैं हमारी क्लास के अंदर और डिस्कस करते हैं कि High Rise construction क्या होता है। दोस्तों सेकंड चैप्टर है हमारा ये हाई राइज चैप्टर। दोस्तों क्या हाई राइज जो है दोस्तों construction, a large scale industrialization and prohibited land cost in India have resulted a vast expansion in building. क्या हो रहा है दोस्तों, जैसे जैसे मॉडर्नाइजेशन हो रहा है, जैसे जैसे हम लोग दोस्तों एडवांस टेक्नोलॉजी की तरफ जा रहे हैं, या हमारा जो है जो हम लोग न्यू जनरेशन जो आ रही है वो सिटीज़ की तरफ जा रही है, तो सिटीज़ में दोस्तों लैंड कम होने के कारण हम लोग क्या कर रहे हैं दोस्तों, मल्टी हाई राइज जो बिल्डिंग्स हैं या मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स की तरफ हमारा जो है मूवमेंट हो रहा है। ठीक है दोस्तों, अब जो है दोस्तों definition of a tall building क्या है, वैसे एक चीज बता दूं, डेफिनेशन ऑफ टॉल बिल्डिंग क्या है दोस्तों, for structure engineer a tall building can be defined as one of whose one whose structural system must be modified into make it sufficient economical resist lateral forces due to wind and earthquake within the prescribed criteria for for the strength, क्या क्या है दोस्तों, drift एंड कंफर्ट। ठीक है दोस्तों, स्ट्रेंथ, drift एंड कंफर्ट ये उसके अंदर होने चाहिए आपके स्ट्रक्चर के अंदर। और एडवांटेजेस ऑफ टॉल बिल्डिंग्स क्या होती हैं दोस्तों, इससे पहले आपको बता दें 1976 में दोस्तों यूएसए के अंदर जो है शिकागो में सबसे टॉलेस्ट बिल्डिंग जो बनाई गई थी, फर्स्ट टॉलेस्ट बिल्डिंग जो कि है दोस्तों 74 स्टोरी बिल्डिंग और लगभग लगभग उसकी जो हाइट थी 270 मीटर टॉल हाइट थी। तो दोस्तों फर्स्ट जो बिल्डिंग बनी थी 1976 के 1974 में बनी थी शिकागो में। ठीक है दोस्तों, एडवांटेज ऑफ टॉल बिल्डिंग्स क्या होती है दोस्तों, एडवांटेज ऑफ टॉल बिल्डिंग क्या है दोस्तों, land use economy in achieved by construction of multi storey buildings which result in large building. ठीक है दोस्तों, getting construction on relative small buildup area, मतलब वही है दोस्तों कि आप एक कम से कम स्पेस के अंदर जो है दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा जो है दोस्तों आप जो है लोगों को बसा सकते हैं। यही मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स का जो है दोस्तों एडवांटेज है। कंसिडरेशन और problems involve in construction constructing high rise building. अब क्या दोस्तों प्रॉब्लम इन्वॉल्व हो सकती हैं जब हम लोग हाई राइज बिल्डिंग जो है क्रिएट करते हैं। The construction of high rise the construction of multi storey building poses the following disadvantage and needs various consideration. बहुत सारे जो है कंसिडरेशन हमें करने पड़ते हैं जब हम हाई राइज जो है बिल्डिंग्स क्रिएट करना चाहते हैं दोस्तों। The density of population goes out of control, the density of population goes out of control, क्योंकि एक ही बहुत सारे बहुत छोटे से स्पेस पे आप बहुत सारे लोगों को बता मतलब वहां पर जो है रहने के लिए जो है जगह बना रहे हो तो प्रिवेंशन ऑफ कंजेशन हो सकता है दोस्तों, वहाँ पर क्या हो सकता है, कंजेशन हो सकता है। The un the un inhibited the uninhibited जो है flow of traffic and maximisation of traffic hazard. बहुत सारे जो है दोस्तों कम स्पेस पे जो है दोस्तों आप क्या कर सकते हैं कि जहाँ पर वहाँ पर जाम लगने का चांसेस हो सकता है। जब आप एक जगह पे बहुत सारे लोगों को बसा सकते हो और everyone has their own vehicle, तो वहाँ पर जो है ट्रैफिक की प्रॉब्लम से हमें जूझना पड़ सकता है, पार्किंग की डिफिकल्टीज हो सकती है। High rise building poses numbers of social and human problems. ठीक है दोस्तों, prevention of excessive accident, fire hazards and earthquake disaster is difficult. जब आपका अर्थक्वेक वगैरह हो जाए या फायर हजार्ड हो जाए तो उस टाइम पे जो है बहुत सारे लोगों को दिक्कत हो सकती है। हाई राइज बिल्डिंग से उतरना इतना आसान नहीं होता है, तो उसमें जो है दो को अगर जो है एक्सीडेंट के चांसेस ज़्यादा हो सकते हैं। तो दोस्तों उस जो है आज आप देख रहे हैं तो अब इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी यहाँ पे निकाल दिया गया है। मल्टी स्टोरी कार पार्किंग करके जो है बहुत सारी जगह पे जो है इस टाइप की क्रिएशन हो रही है। एमसीडी वगैरह जो है multi storey high rise building की तरह ही मल्टी स्टोरी कारपिंग कार पार्किंग को भी जो है अडॉप्ट कर रहे हैं, ताकि जो है दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा गाड़ियाँ छोटे से छोटे स्पेस में जो है वो जो है पार्क हो सके। नेक्स्ट क्या है दोस्तों, general design and construction aspect to be adopted in high rise construction. क्या होता है दोस्तों, general design and construction aspect to be adopted in high rise construction. कौन से दोस्तों कंस्ट्रक्शन क्या होता है दोस्तों, adaptation, adopting greater foundation depth, मतलब ज़्यादा जो है डेप्थ में जाया जाए फाउंडेशन जो है दोस्तों। नेक्स्ट क्या है, using massive foundation like piles and well raft grill etcetera, मतलब मैसिव फाउंडेशन जो पाइल्स फाउंडेशन वेल राफ्ट जो है दोस्तों वो यूज किए जाए, making the structure lighter tough framed construction and not load bearing type wall, मतलब कि जहां पर मतलब फ्रेम्ड स्ट्रक्चर बनाया जाए जिसमें कि ढांचा बनाते हैं हम लोग आरसीसी का, और उसके बाद जो है पार्टीशन वॉल जो है लाइट वेट लाइट वेट ब्लॉक्स वगैरह की जो है हेल्प से हम लोग जो है दोस्तों क्या कर सकते हैं, हम लोग उस जो है बिल्डिंग को डेवलप कर सकते हैं ताकि जो है वेट कम से कम हो सके हमारे सुपर स्ट्रक्चर का। Using prefab structure elements rather than in situ construction for reducing time and time of construction. क्या हो सकता है, आप जो है प्रीकास्ट जो है स्ट्रक्चर को यूज करें रेदर देन की कास्ट इन सितू, मतलब साइट पे कास्टिंग के, मतलब यार्ड में आप लोग कास्ट कर दें स्ट्रक्चर मेंबर और फिर उनको फिक्सिंग कर दें साइट पे आके, तो उससे क्या हो सकता है दोस्तों आपका टाइम जो है वो बच सकता है। Conveyance of material and equipments to be done be done through cranes and pre install lifts etcetera in case of concrete of mortar needed in large quantities and uh, for greater height pumping and guniting techniques. मतलब जो आया दोस्तों आप लिफ्ट का, टावर क्रेन्स का जो है यूज कर सकते हैं अपने कंस्ट्रक्शन वर्क में रेदर देन की कास्ट इन सितू आप करें। ठीक है दोस्तों, पंप्स वगैरह से जो है उससे बचने के लिए। ठीक, नेक्स्ट क्या है दोस्तों, adopting mechanised method and reduce dependence on manual labour, मतलब आप मशीन्स का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करें रेदर देन की आप मैनुअल लेबर के यूज करें, कंस्ट्रक्शन करें। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्या है दोस्तों, metal forms shutters and centres of light light pipe sections and possible collapse and telescopic type में भी use. Metal form जो है दोस्तों आप यूज कर सकते हैं वहां पर कंस्ट्रक्शन के दौरान, ठीक। नेक्स्ट क्या है दोस्तों, concealed wiring of for electrical and communication is desired. Concealed wiring जो है दोस्तों आपने देखा होगा, अगर कंसील्ड वायरिंग हम लोग यूज कर सकते हैं for a construction of electric wiring के पर्पज के लिए इन कंस्ट्रक्शन में। Simplify method of pumping single stack, sorry दोस्तों, simplify method of, of plumbing single stack steel instead of multi stack जो है दोस्तों आप इजी से इजी जो है प्लम्बिंग सिस्टम को यूज कर सकते हैं। Central heating system and ventilation have to be preferred. Central heating system मतलब पूरी बिल्डिंग के अंदर एक जो है सेंट्रल आप देखते होंगे, आप कमर्शियल में ये ज़्यादातर देखने के लिए मिल जाता है, सेंट्रल जो है एसी लगाया जाता है और वहाँ से पूरी बिल्डिंग को जो है दोस्तों कूलिंग प्रोवाइड की जाती है। अकॉर्डिंग टू जो हर रूम में जो है टेम्परेचर कंट्रोलर होते हैं जो कि टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं, और बोले लेकिन सेंट्रलाइज एसी होता है, मतलब हर फ्लोर पे हर रूम में अलग अलग एसी की जगह एक सेंट्रलाइज एसी हम लोग इंस्टॉलेशन कर सकते हैं। तो ये दोस्तों कुछ है जो है construction technique in special structures में हो सकता है। देखिए यहाँ पे डेप्थ जो है दोस्तों, height of a building, depth of a foundation जो है दोस्तों, हॉरिजॉन्टल फोर्स टाइप्स कैसे लगता है दोस्तों वो यहाँ पे दिखा रखा है। और स्लिप फॉर्म जो है दोस्तों, आपने स्लिप फॉर्म देखा होगा, कोलैप्स फॉर्म देखा होगा, लिफ्ट स्लैब कॉन्सेप्ट देखा होगा। लिफ्ट स्लैब कॉन्सेप्ट क्या होता है दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है। लिफ्ट स्लैब कॉन्सेप्ट क्या होता है दोस्तों, हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, हमारा जो स्ट्रक्चर होता है, हमारा जो स्ट्रक्चर होता है इसमें हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, ये जो है मेन जो बीच का लिफ्ट पोर्शन जो होता है वो हम लोग पहले ही क्रिएट कर देते हैं और उसके बाहर से जो मैकेनाइज जो है दोस्तों, ऐसा हम लोग एक मैकेनिज्म क्रिएट करते हैं जिससे कि हम लोग छत को नीचे कास्टिंग करते हैं, अपना फ्लोर जो है नीचे बना देते हैं, सारा का सारा असेंबलिंग नीचे होता है, वॉल्स वगैरह सब कुछ नीचे बनती है और बाद में जो है दोस्तों इस पूरे स्ट्रक्चर को जो है दोस्तों ये पूरी स्लैब जो है इसको लिफ्ट करके जो है दोस्तों एट डिजायर लोकेशन पे हम लोग लोकेट कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट लगा हमें, जहां पर लिफ्ट जो है लिफ्ट टेक्निक से जो है दोस्तों हम लोग लिफ्ट स्लैब कॉन्सेप्ट से जो है हम लोग अपने स्ट्रक्चर को क्रिएट कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। उसके बाद फायर एक्सटिंग्विशर होता है, फायर एग्जिट बनाने पड़ते हैं क्योंकि हर बिल्डिंग में, हर कमर्शियल बिल्डिंग में जो है दोस्तों या हाई राइज बिल्डिंग में फायर एग्जिट होना बहुत जरूरी है, क्योंकि इन केस ऑफ इमरजेंसी जो है दोस्तों लोग जो है नॉर्मल स्टेयर केस की जगह फायर एग्जिट से भी एग्जिट कर सकते हैं, एस्केप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है दोस्तों, यहाँ पर special method adopt for situation और situation as may be in high rise construction में कौन कौन से हो सकते हैं special, totally pre fabricated and mechanise construction method. पहले जो है मतलब पूरा का पूरा जो है आप प्री फैब्रिकेटेड मतलब नीचे कास्टिंग करिए, कंस्ट्रक्शन जो है कहीं और करिए और बाद में असेंबल कहाँ करिए जहां पर कि आपको कंस्ट्रक्शन करना है उसकी लोकेशन पे, ठीक है दोस्तों। प्री फैब्रिकेशन वो होता है। एडोप्टेशन और live slab technique, lift lift slab technique, ये एक्चुअली लिफ्ट स्लैब टेक्निक होगा। लिफ्ट अभी जैसा मैंने बताया कि जो है दोस्तों हम लोग नीचे ग्राउंड पे जो है दोस्तों का पूरा फ्लोर जो है कास्ट कर देते हैं, मतलब प्लान कर देते हैं, कंस्ट्रक्ट कर देते हैं और उसको फिर लिफ्ट स्लैब टेक्निक की हेल्प से हम लोग अपनी डिजायर पोजिशन पर जो है उसको स्टेबल कर सकते हैं, वहां पर जाके फिक्स कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या दोस्तों, Adaptation new and non convenient materials for reduction weight of better insulation and heat sounds. आप बहुत सारे जो हैं आज के डेट में, जैसे इस लाइट वेट ब्लॉक होते हैं हमारे, या हम लोग हीट इंसुलेशन ब्लॉक्स होते हैं, या फिर हम लोग जो है हल्के हल्के मटेरियल्स का, या हम लोग पार्टीशन में जिप्सम बोर्ड वगैरह बहुत सारे ऐसे मटेरियल्स हैं जो कि हम लोग यूज़ करते हैं कंस्ट्रक्शन में, जिससे कि हमारा बिल्डिंग का जो स्ट्रक्चर लोड है वो कम से कम हो सके। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्या है दोस्तों, slip foam, plastic foam, electromagnetic joint, specially water and seal compounds हम लोग यूज़ कर सकते हैं। Adaptation of robotic in supervision and quality control in in finishing, हम लोग रोबोटिक मशीन्स वगैरह यूज़ कर सकते हैं। आजकल बहुत सारी ऐसे मशीन्स आ गई हैं आज रोबोटिक्स तरीके से जो है दोस्तों, आपने देखा होगा पेंट्स वगैरह करने के लिए या फिर प्लास्टर वगैरह करने के लिए बहुत सारे रोबोटिक मशीन मैकेनिज्म आ गए हैं, जहाँ से कि हम लोग जिनकी हेल्प से जो है अपना कंस्ट्रक्शन वर्क कर सकते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा गाड़ियों को, अगर आपने देखा होगा मैन्युफैक्चर होते हुए वो पूरी रोबोटिक्स के ऊपर प्रिपेयर होती है। वैसे ही हमारी सिविल कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में बहुत सारे ऐसे मैकेनिज्म हैं जिनसे कि हम लोग जो है दोस्तों यूज़ करके जो है अपना कंस्ट्रक्शन को अच्छा बना सकते हैं, क्वालिटी प्रूफ बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्या है दोस्तों, construction method in high rise building. तो दोस्तों आज इतना ही करते हैं, नेक्स्ट क्लास में इसके आगे का टॉपिक जो है वो डिस्कस करेंगे। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो नेक्स्ट क्लास तक के लिए जय हिंद, जय भारत।